तो हम बात कर रहे हैं किसी रेज में से मुझे smallest या largest 3 का average या sum या count किस तरह से निकालेगे तो हमारे पास यह data है इसमें से सबसे lowest value जैसे कि आप min का formula लगाते हैं अगर मुझे average निकालना है तो कैसे करेंगे चली हम बताते हैं आपको हम यहां पर लगाएंगे formula अगर मुझे average निकालना है तो average लगाएंगे average में हम करेंगे formula यहां पर small का small हम small में अपनी range को select करेंगे और range को select करने के बाद curve bracket में 1,3,2,3 हम डालते हैं 3 करना या 5 मान लिज़े करना है 4,5 और यहां पर हम enterprise करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर 25.6 इसका average निकल गया बट यहां पर हमने 1,2,3,4,5 लिखा है यह थोड़ी सी problem करेंगे कर सकते हैं यहां मुझे top 10 का average या sum निकालना है तो यहां मुझे sum निकालना है तो हमने sum किया और हमने यहां पर दिया top 10 है हमारा तो हमने किया large large और हमने अपने data को select कर लिया और यहां पर हम row के अंदर में डाला 1,10 buy के close किया और फिर आपके system अगर latest है तो normal enter या आपका पुराना system है एकसल है तो आप control shift enter प्रेस करेंगे और यहां पे total आ गई sum value अगर इसको देखना चाहते है कि इसका purchase क्या है तो evaluate value पे जाए और यहां पे देखें कि आपका formula कैसे work कर रहा है one by one और क्या result आ रहा है तो आपने सीखा कि calculating average smallest value in the range सबसे छोटा सबसे बड़ा sum करना या average निकालना अब बागे formula भी आप इसी के according निकाल सकते है तो मैं सुझीत कुमार advanced excel training center से आप आपका स्वागत करते हो हमारी इस YouTube वीडियो टिक्टोरियर में जहां सीखते हैं complete advanced excel दोस्तों इसी तरह की fantastic tricks और मेरे साथ life support के लिए मेरा mobile app download करें mobile app download करने के लिए आपको play store में जाना है और search करना है excel, mrs, training और मेरा app download करें app download करने के बाद chat section में मेरे साथ आप live दूरेंगे और मेरे बहुत सारे store में sequence video courses है उसको भी आप ले सकेंगे तो फ़राफ़ डाउनलोड केजिए और बने रहें मेरे चैनल पे live मेरे साथ तैंक्यू